नमस्कार so welcome back to your own channel wealth saga twenty fourth of October 2024 Thursday का दिन मार्केट में आज के दिन भी कोई रिवाइवल दिखाई नहीं पड़ा, क्योंकि जो बिगीज हैं उनमें कोई पार्टिसिपेशन ही दिखाई नहीं पड़ रहा, एक्यूमुलेशन ही दिखाई नहीं पड़ रहा। Although Nifty bank was looking positive in the morning, हमने 51,800 कॉल ऑप्शन भी बाय किया था, लेकिन वो सिर्फ हमारे पहले टारगेट तक ही गया और उसके बाद अगर अल्टीमेटली देखें तो मार्केट फिर से जाकर के थोड़ा सा रिट्रेस करके कंसोलिडेट करने लगा। मार्केट में आज के दिन ज़्यादा बाइंग ट्रैक्शन दिखाई नहीं पड़ रहा था, लेकिन कुछ स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन दिखाई पड़ रहा था। और स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन का बिल्कुल बिल्कुल फंडामेंटल क्लियर है कि जिस कंपनी ने अच्छे रिजल्ट्स पोस्ट किए हैं मार्केट उसी को सही वैल्यूएशन दे रही है, वहीं पर बाइंग और एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है। मैं भी आगे कुछ stocks के बारे में बातचीत करूंगा, उनके रिजल्ट्स को डिस्कस करेंगे। निफ्टी फिफ्टी में 36 पॉइंट्स की गिरावट, निफ्टी बैंक में 292 पॉइंट्स की तेज़ी, मिड कैप स्मॉल कैप में भी 183, 184 पॉइंट्स की गिरावट दिखाई पड़ रही थी। ग्लोबल मार्केट्स के बारे में बात करें, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यूरोपियन मार्केट्स में थोड़ी सी positivity, Dow Jones is trading mild and negative, Gift Nifty is trading 14 points down. वहीं पर बात करें दोस्तों हम लोग एडवांस डिक्लाइन रेशियो की, out of, out of twenty five twenty six hundred stocks, declining stocks were sixteen hundred, advancing stocks were approximately nine hundred. यहाँ पर देखने वाली चीज़ दोस्तों ये है कि मॉर्निंग में जहाँ पर बाइंग ट्रैक्शन अच्छा दिखाई पड़ रहा था, by the end of the day अगर आप देखें जो तेज़ी वाले stocks थे वो गिरते हुए दिखाई पड़े, प्रॉफिट बुकिंग ज़्यादा बढ़ गई। तो इसी रीज़न है दोस्तों कि एडवांस डिक्लाइन रेशियो में by the end of the day आपको सॉलिड गैप दिखाई पड़ा, क्योंकि अगर आप देखें तो एक स्टॉक अगर एडवांस कर रहा था तो उसके अगेंस्ट दो स्टॉक आज के दिन भी डिक्लाइन कर रहे थे। आज के दिन का सबसे बड़ा एक्सीडेंट था Hindustan Unilever. Stock was down six percent. In fact Nestle India was almost close to four percent down और इनफैक्ट नेस्ले इंडिया को मैंने समवेयर क्लोज टू 2200 के आसपास थोड़ा सा एक्यूमुलेट भी किया था, क्योंकि नेस्ले जनरली इतना बुरा तरह से गिरता नहीं है। सो, आज के दिन मैंने नेस्ले में थोड़ी सी क्वांटिटी को ऐड किया, इनफैक्ट एच यू एल में भी थोड़ी सी क्वांटिटी को ऐड किया है, क्योंकि एच यू एल मेरे पोर्टफोलियो का स्टॉक भी है। नेस्ले में भी थोड़ी सी क्वांटिटी को ऐड किया है और बाई चांस ये स्टॉक और गिरते हैं, अगर बाई चांस नेस्ले कहीं 2000 से 2100 के जोन में आ जाए तो मज़े आ जाएंगे। कल के दिन भी स्टॉक अगर बाई चांस चार पाँच परसेंट गिर गया, I think that should be. फिलहाल दोस्तों हम लोग H U L, Nestle, you know कई सारे F M C G stocks हैं, उसको लेकर के सेपरेट वीडियो पोस्ट करेंगे, डू नॉट मिस आउट. वहीं दोस्तों बात करते हैं हम लोग टॉप गेनर्स के बारे में, इस अदर टॉप लूजर्स के बारे में यहीं लगे हाथ बात कर लेते हैं। तो हिंडाल्को, बजाज ऑटो, बजाज ऑटो की तो आपको दुर्दशा पता ही है, रिजल्ट्स वीक है तो उसके बाद मार्केट छोड़ेगी नहीं। हिंडाल्को में तीन परसेंट की तेज़ी, पार्डन अल्ट्राटेक सीमेंट में तीन परसेंट की तेज़ी। इसके अलावा Shriram finance was one and half percent down, Titan, Grasim, M and M were the other top gainers. अब दोस्तों बजाज ऑटो की हालत आप इसी प्रकार से देख लीजिए कि लास्ट एक हफ्ते में स्टॉक गिर गिर के साढ़े ग्यारह परसेंट डाउन हो चुका है। टाटा कंज्यूमर साढ़े दस परसेंट, एच यू एल दस परसेंट, बी पी सी एल साढ़े आठ परसेंट, अडानी एंटरप्राइजेस, ये सारे के सारे अंडर परफॉर्मिंग stocks हैं। जहां पर बाइंग दिखाई पड़ रही है उसमें लीड कर रहा है टेक महिंद्रा।
साढ़े चार percent, H D F C bank तीन परसेंट ऊपर है, जबकि H D F C bank के रिजल्ट्स अच्छे नहीं थे, but at the at the same time H D F C bank के रिजल्ट्स ख़राब भी नहीं थे। वहीं पर दोस्तों जैसे कि हम लोग देखें एक्सिस बैंक के results were okay, they were not bad, Bajaj finance के results were okay, they were not bad. तो मार्केट इस समय अच्छे रिजल्ट्स को, आ, को पे आ, अच्छी बाइंग, अच्छी एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रही है। जो रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए, they have come as market expected, वहाँ पर भी हमको रिस्पेक्टफुली Stocks परफॉर्म करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। लेकिन जहाँ पर अंडर परफॉर्मेंस आया है, स्टॉक भाग रखा है हंड्रेड परसेंट, रिजल्ट्स आ रहे हैं पंद्रह परसेंट की प्रॉफिट में तेजी, मार्केट उनको छोड़ नहीं रही है। अब दोस्तों मैंने ये तो कहा नहीं है कि आप लोग भी नेस्ले बाय कर लें, लेकिन यहाँ पर जो डेटा दिखाई पड़ रहा है प्रीवियस डे के कंपैरिजन में, जहाँ पर हायर डिलीवरी परसेंटेज है, मतलब हायर एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है, उसमें है नेस्ले, उसमें है H D F C bank, इसके अलावा S L technology, Grasim, Shriram finance. So इन stocks को आप स्टडी करिए क्योंकि इन stocks में एक्यूमुलेशन चल रहा है। दोस्तों ऐसा है कि नेस्ले की जो चॉकलेट आज से दो महीने पहले बिक रही थी, आज से एक महीने पहले बिक रही थी, आज से एक हफ्ते पहले बिक रही थी, आज भी उतनी ही बिक रही है और आज से एक हफ्ते या दस दिन बाद भी उतनी ही बिकेगी, हो सकता है दिवाली में ज़्यादा ही बिके। सो मार्केट में क्या चल रहा है उससे कंपनीज़ को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, थोड़ा मोड़ा कंजम्पशन में फ़र्क पड़ेगा, बट जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों मार्केट ने ऑलरेडी वर्स्ट देख लिया है, दो दो तीन तीन वॉर देख लिए हैं, राइजिंग इन्फ्लेशन देख लिया है, इंटरेस्ट रेट्स का, इंटरेस्ट रेट्स का बढ़ना देख लिया है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से this is the last fag end of this entire भसड़। तो इस कारण मार्केट में थोड़ी सी प्रॉब्लम तो आएगी, थोड़ी सी वीकनेस तो आएगी। और दोस्तों ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि मार्केट जब गिरती है ना, it is always easier to say कि buy when others are fearful and don't buy when others are greedy. It is easier to say but it's very difficult to do. दोस्तों हम लोग बात करें निफ्टी फिफ्टी के इंपॉर्टेंट लेवल के बारे में, तो 24,400 के लेवल पर मार्केट ने कल के दिन भी सपोर्ट लिया, मॉर्निंग मैच सपोर्ट लिया, इनफैक्ट पूरे दिन 24,400 के लेवल को मार्केट सपोर्ट कर रहा था। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था 24,400 is a very very important level, और वहाँ से दोस्तों मैं 24,800 तक की अपसाइड एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एज अ पुल बैक। लेकिन जब तक मार्केट 25,300 के नीचे है, इनफैक्ट अभी जो नया लेवल आपको ले लेना चाहिए वो है 24,800 के लेवल। जब तक मार्केट 24,800 के नीचे है आपको अपना व्यू बियरिश ही रखना चाहिए। सिमिलरली निफ्टी बैंक को अगर आप देखें तो निफ्टी बैंक में भी अभी भी तेज़ी दिखाई नहीं पड़ रही है। आज ऐसा लग रहा था कि 51,800 के आसपास एक शॉर्ट कवरिंग आएगी। अनफॉर्चुनेटली 51,800 तक के लेवल्स तो आए, लेकिन 51,800 ब्रीच नहीं हुआ। और चूँकि ब्रीच नहीं हुआ तो शॉर्ट कवरिंग की कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये ये इंपॉर्टेंट लेवल्स 51,800, 52,200 ये सब ब्रीच नहीं होंगे तो कहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा। सो ऐसे में दोस्तों मार्केट में थोड़ा सा कॉशन रखें, हड़बड़ाहट में बाय ना करें पहली चीज़, और जो कुछ भी आप बाय करें ऐसा स्टॉक बाय करें जिसमें कि आपको बिल्कुल कन्विक्शन है कि उस स्टॉक को आप अगले 10 साल होल्ड करोगे। तो अगर आपको लगता है कि उस कंपनी में इतना दम है, उस कंपनी के फंडामेंटल्स में इतना दम है कि उसको अगले आने वाले 5-10 साल आप उसको होल्ड कर सकते हैं, उस स्टॉक में या डेफिनेटली आप डिप्स में, आप गिरावट में धीरे धीरे करके एक्यूमुलेशन स्टार्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों कुछ लोग कहेंगे कि सर आप ही बता दीजिए क्या लेना है। सो दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है मार्केट रेगुलेटर चाहता है कि हम लोग किसी स्टॉक को आप लोग को ऐसे ओपनली ना बताएं। सो स्टॉक का नाम तो नहीं बता सकता, लेकिन मैं आपके लिए चार्ट डिस्कस कर सकता हूं कि किस चार्ट पे क्या एक्शन चल रहा है। उसको आप अपने हिसाब से डिस्कस करिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लीजिए कि अगर आपको लगता है उसमें दम है, आपको लगता है आपकी रिसर्च बोलती है, तो of course you can go ahead. दोस्तों बात करते हैं एफ I I data के बारे में। आज के दिन एफ I S ने फिर से सेलिंग करी है दोस्तों। आज के दिन that is twenty fourth of October two thousand twenty four. अगर आप देखें दोस्तों तो ये है आज का डेटा। बाइंग करी है साढ़े बारह हज़ार करोड़ की, सेलिंग करी है साढ़े सत्रह हज़ार करोड़ से ज़्यादा की। तो ओवरऑल नेट नेट सेलिंग करी है एफ I S ने पाँच हज़ार करोड़ की और डी I S की तरफ से बाइंग है थर्टी सिक्स हंड्रेड करोड़ की। तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि आज के दिन भी चौदह सौ करोड़ के आसपास का माल एफ I S ने फिर से सेल कर दिया है। कुछ रिजल्ट्स आए हैं दोस्तों, रिजल्ट्स को भी डिस्कस कर लेते हैं। पहला स्टॉक है साइंट, जिसने कि कंपनी जिस कंपनी ने आज के दिन रिजल्ट्स पोस्ट किए और बारह रुपये पर शेयर का डिविडेंड डिक्लेयर किया है। पहले तो मुद्दे की बात सुन लेते हैं। इसके अलावा रिजल्ट्स के बारे में बात करें, जहां पिछले क्वार्टर में कंपनी के प्रॉफिट्स थे वन फोर फोर करोड़, जो कि बढ़ करके भी वन एट्टी करोड़ आए हैं, तो बहुत ही अच्छा बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। वहीं पर अगर हम लोग बात करें रेवेन्यू की, तो जहां पिछले क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यूज थे वन सिक्स एट जीरो करोड़, जो कि बढ़ करके भी आए हैं वन एट फोर नाइन करोड़। तो मतलब बहुत बहुत कम ही ऐसे मार्केट में रिजल्ट्स हैं जो कि अच्छे आए हैं और इनफैक्ट स्टॉक भागे नहीं हुए हैं। साइंट की अगर हम लोग बात करें मार्जिन्स की, तो पिछले क्वार्टर में जहां मार्जिन थे eleven point eight nine percent, जो कि इंप्रूव होकर के भी twelve point four eight percent आए हैं। दोस्तों मैं जनरली वही रिजल्ट्स कवर करता हूं, या तो जो अच्छे हैं या तो बहुत ख़राब हैं। एवरेज रिजल्ट्स को मैं कवर ही नहीं करता हूँ, कोई मतलब ही नहीं आपकी एनर्जी आपका टाइम क्यों वेस्ट करना। सैंड के बारे में बात करें दोस्तों, तो ये स्टॉक जैसा कि आप देख पा रहे हैं अपने इंपॉर्टेंट, दोस्तों कल शाम को मैंने एक डिमांड जोन का वीडियो पोस्ट किया था, I am sure आपने उसको देखा होगा। सो ये स्टॉक आप डिमांड डिमांड जोन के वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो इस स्टॉक को स्टडी करिए, आपको बहुत अच्छे निष्कर्ष दिखाई पड़ेंगे। सो this is a stock जो कि एक हाई पोटेंशियल स्टॉक दिखाई पड़ रहा है। Next stock is DCB bank. DCB bank का पिछले साल के कंपैरिजन में प्रॉफिट 22.6% बढ़ा है। वेयर अगर आप पिछले साल से कंपेयर करें तो स्टॉक उसी प्राइस पे ट्रेड कर रहा है जिस प्राइस पे स्टॉक पिछले साल ट्रेड कर रहा था। तो प्रॉफिट is up 22.6%। पिछले साल जहां कंपनी के प्रॉफिट्स थे 126 करोड़, जो कि बढ़ करके भी आए हैं 155 करोड़। नेट इंटरेस्ट इनकम पिछले साल के कंपैरिजन में 7% ऊपर है। थोड़ा सा एसेट के फ्रंट पे थोड़ी सी प्रॉब्लम दिखाई पड़ रही है। नेट एनपीए जो कि पिछले क्वार्टर में था 1.18%, रिड्यूस नहीं हुआ है, फ्लैट ही बना हुआ है। 1.17% अभी भी नेट एनपीए है। ग्रॉस एनपीए भी कोई रिड्यूस नहीं हुआ है, इनफैक्ट बहुत मेजर रिड्यूस नहीं हुआ है, मार्जिनली कम ही हुआ है, बढ़ा बिल्कुल भी नहीं है। 3.33% था ग्रॉस एनपीए जो कि रिड्यूस होकर के 3.29% हो गया है। अब ऐसा स्टॉक जो कि कोई नेगेटिव रिजल्ट पोस्ट नहीं कर रहा है, लेकिन अगर आप देखें तो स्टॉक पिछले डेढ़ दो सालों से उसी लेवल पर ट्रेड कर रहा है 110 के आसपास। तो मेरे हिसाब से स्टॉक को भी आप स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों डिक्सॉन। अब डिक्सॉन से अच्छे रिजल्ट्स की एक्सपेक्टेशन थी, अच्छे रिजल्ट्स उसने पोस्ट किए हैं। पहले रिजल्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। पिछले साल के कंपैरिजन में कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं, बाप रे बाप 264% ऊपर हैं, मतलब ढाई गुना बढ़ गए हैं प्रॉफिट। पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 192% अप है प्रॉफिट। तो ये जो स्टॉक में रैली हुई है, अगर आप देखें पिछले क्वार्टर में जहां स्टॉक ट्रेड कर रहा था सात सौ रुपये के प्राइस पे, अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है पंद्रह सौ, बिल्कुल जस्टिफाइड है। लेकिन अब दोस्तों मार्केट देखने वाली होगी कि, आ, मार्केट इसको कैसे रिएक्ट करती है। रेवेन्यू पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 75% ऊपर है, पिछले साल के कंपैरिजन में 133% अप। बस थोड़ा सा जो मुझे, आ, दिखाई पड़ रहा है, जो स्लाइट नेगेटिव हो सकता है वो हो, वो दिखाई पड़ रहा है मार्जिन के फ्रंट पे, जहां पिछले क्वार्टर में कंपनी के मार्जिन थे 3.75% जो कि रिड्यूस होकर के 3.7% बचे हैं। इनफैक्ट पिछले साल तो दोस्तों कंपनी के मार्जिन थे 4.04%। तो अगर आप मुझसे पूरे के पूरे रिजल्ट्स में कुछ नेगेटिव निकालने को कहें तो मेरे हिसाब से मार्जिन ही है जिसमें कि थोड़ी सी नेगेटिविटी दिखाई पड़ रही है। और दूसरी चीज़ जो चीज़ मुझे नेगेटिव दिखाई पड़ रही है कि स्टॉक बहुत ज़्यादा रनअप हो गया है। अगले आने वाले कई क्वार्टर्स की तेज़ी की कई क्वार्टर्स की पॉजिटिविटी स्टॉक ऑलरेडी फैक्टर इन कर चुका है। तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा कॉशन रखें और भागते हुए भागती हुई ट्रेन में चढ़ने की कोशिश ना करें। जो लोग चढ़े हुए हैं, भाई जो बैठा हुआ है आराम से सीट पकड़ करके अच्छी बात है, बैठे रहें। अब नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों आई एक्स। अब आई एक्स के नतीजे भी बड़े प्यारे आए हैं। पिछले साल के कंपैरिजन में प्रॉफिट 25% ऊपर है, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में प्रॉफिट्स 12% ऊपर है। अच्छा, रेवेन्यू के बारे में बात करें, पिछले साल के कंपैरिजन में 28% रेवेन्यू अप है, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में रेवेन्यू 13% ऊपर है। रिजल्ट्स ठीक है। वहीं अच्छा बात करें हम लोग स्टॉक के पिछले साल के कंपैरिजन में, तो इस पिछले साल के बारे में बात कर रहे हो या पिछले क्वार्टर के बारे में बात कर लो, स्टॉक 160 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा था, अभी स्टॉक 180 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। और स्टॉक के बारे में बात करें तो स्टॉक अभी वीक ही दिखाई पड़ रहा है। स्टॉक का जो मेजर सपोर्ट है वो है 160 से 165 का जोन, और 160 से 165 का जोन कैसे निकालते हैं ये अगर आपको नहीं पता है तो I want I request you to kindly watch this video. It's a very very important video जो कि कल शाम को मैंने पोस्ट किया था। Do not miss to watch it. एक और रिजल्ट है दोस्तों जो कि बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट आया। In fact life time high profits post किए इस कंपनी ने। कंपनी का नाम है Adani total gas limited, A T G L. अब दोस्तों पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में बात करें, पिछले क्वार्टर में जहां कंपनी ने प्रॉफिट्स पोस्ट किए थे 172 करोड़ के, अभी प्रॉफिट्स आए हैं 186 करोड़ के। बात समझ में आ रही है। रेवेन्यू के बारे में बात करें जो जहां पिछले क्वार्टर में कंपनी ने रेवेन्यू पोस्ट किए थे 1145 करोड़ के, और अभी कंपनी ने one two करोड़ के रेवेन्यू पोस्ट किए हैं। मार्जिन्स के बारे में बात करें दोस्तों, पिछले साल जहां कंपनी के मार्जिन्स, पिछले क्वार्टर में जहां कंपनी के मार्जिन्स थे 25.8%, जो कि थोड़ा सा मार्जिन रिड्यूस हुए हैं 25.05%। बट चूँकि रेवेन्यू बढ़ा है इसीलिए प्रॉफिट बढ़ा है, प्रॉफिट बढ़ा है इसीलिए प्रॉफिट ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है। लेकिन स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों, तो स्टॉक आपको उस प्राइस पे मिल रहा है जिस प्राइस पे स्टॉक 2021 2022 में ट्रेड कर रहा था। तो कहने का मतलब क्या है, मैं हमेशा बोलता हूँ दोस्तों, अगर कोई स्टॉक ने life time high, life time high profits post किए हैं, life time high revenue post किया है, लेकिन स्टॉक का प्राइस अगर लाइफ टाइम हाई नहीं है तो that should be taken as a under valued stock. So but यहाँ पर थोड़ा सा थोड़ा सा एक प्रॉब्लम यह है कि कंपनी का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो अभी भी काफ़ी तेज़ है, क्योंकि स्टॉक ने ऑलरेडी ये सारी चीज़ें फैक्टर इन कर रखी हैं। बट uh, मेरे हिसाब से दोस्तों these companies A T G L, Adani group की जितनी भी कंपनीज़ uh, हैं, ये सारी की सारी बहुत हाई ग्रोथ कंपनीज़ हैं। तो जो भी हाई ग्रोथ कंपनी होगी, हाई डेट के साथ चल रही होगी, ऑफ कोर्स हाई मार्जिन्स के साथ चल रही होगी। अब चूंकि हाई ग्रोथ है, हाई डेट है, तो हाई रिस्क भी है। सो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके इन सभी stocks को स्टडी करें। Again I do not tell you to buy any stock, but I can definitely study its fundamentals and technicals with you. So जो मैं करने की कोशिश करता हूँ, वीडियो पसंद आया है do not forget to smash the like button and do share with your friends. Until then, bye bye for now.